दोस्तों, मैं किसी भी मीडिया हाउस का या किसी भी जर्नलिस्ट का डाई हार्ड फ़ैन नहीं हूँ, उनका प्रशंसक नहीं हूँ, क्योंकि जैसे जैसे आप बड़े होते हैं आपको पता चलता है कि जितने भी मीडिया हाउसेज हैं, जितने भी जर्नलिस्ट हैं, उनका अपना अपना खुद का पर्सनल एजेंडा है, सबके अपने अपने पर्सनल एम्बिशंस हैं, जिनको फुलफिल करने के लिए वो कहीं ना कहीं अपने पेशे के साथ बेईमानी करते हैं। लेकिन anjana om kashyap के साथ जो भी हुआ bihar के सड़कों पे, वो बिल्कुल ठीक नहीं हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए था। मैं यहाँ पे किसी की वकालत नहीं करूँगा कि अंजना ओम कैसी जर्नलिस्ट है या रवीश कुमार कैसे जर्नलिस्ट है। मैं यहाँ पे किसी की वकालत करने के लिए नहीं हूँ। मैं, मैं बस as a citizen, as a responsible citizen ये यहाँ पे कुछ बात करने के लिए हूँ कि जो भी हुआ क्या वो होना चाहिए था। अगर एक बार के लिए हम भूल जाए कि anjana om kashyap वहाँ पे एज अ जर्नलिस्ट गई थी, बट वहाँ पे एक महिला भी गई थी, और हो सकता है वो महिला आपके घर की बेटी भी हो सकती है, वो आपकी बहन भी हो सकती है, आपकी पत्नी भी हो सकती है, कोई भी महिला हो सकती है। तो क्या महिला के साथ ये बदसलूकी होनी चाहिए थी? अब मैं महिला की वकालत कर रहा हूँ तो बहुत लोग आ जाएंगे कमेंट बॉक्स में कि फेमिनिस्ट बन रहा है ये वो, बट ऐसा नहीं होना चाहिए था। ये ना हमारा संस्कार हमें अलाउड करता है, ना हमारे मैनर्स हमें ये चीज़ अलाउड करता है कि हम महिला के साथ इस तरीके की बदसलूकी करें। जैसा कि आप video क्लिप में देख सकते हैं किस तरीके से एक पूरी झुंड, जिसमें ज़्यादातर मुझे मर्द दिखाई दे रहे हैं, वो पूरी फौज किस तरीके से एक महिला पत्रकार को की हूटिंग कर रहे हैं, उनकी हैकलिंग कर रहे हैं। तो ये कहाँ तक justified है सिर्फ ये कह करके कि ये godi media है या फिर ये अपना काम ईमानदारी से नहीं करते हैं? ये बिल्कुल justified नहीं है और ना ही ये उचित है, ना ही ये अच्छे संकेत है हमारे डेमोक्रेसी के लिए, हमारे लोकतंत्र के लिए, या फिर लोकतंत्र तंत्र के चौथे स्तंभ कहे जाने वाले मीडिया के लिए। ये बिल्कुल सही नहीं हुआ है। हमें पार्टी का समर्थक होना है, हमें नेताओं का समर्थक होना है, उनकी विचारधाराओं का समर्थक होना है, मगर pro BJP, pro Indian National Congress ये बिल्कुल नहीं बनना है कि अगर कोई कुछ गलत कर भी रहा है तो हमें कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। हो सकता है बीजेपी के समर्थक हो, हो सकता है आप कांग्रेस के समर्थक हो, जेडीयू के समर्थक हो, राजद के समर्थक हो, लेकिन आपको सही और गलत में फ़र्क करना आना चाहिए, तभी हमारी लोकतंत्र बच सकती है। और तब आपको इस तरीके से हुटिंग करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर यहाँ की जनता समझदार हो जाए तो। इतने दिन से anjana om kashyap आ रही थी, आप हुटिंग क्यों नहीं कर रहे थे? ये क्या इंडिकेट करता है? जैसे ही सरकार बदली, अभी बद, बदली भी नहीं है, अभी शपथ लेना बाकी है, लेकिन उससे पहले ही आपने क्या चरितार्थ कर दिया है। लोग अब सवाल उठा रहे कि क्या bihar वापस से गुंडा राज और जंगल राज की तरफ आगे बढ़ रहा है। तो ये आपने बिल्कुल सही नहीं किया। वहाँ पे anjana om kashyap बिल्कुल काम कामनेस के साथ खड़ी थी। वहाँ पे उन्होंने ये साबित कर दिया कहीं ना कहीं कि आप बस चिल्लाते रहो, आप वो बिल्कुल चुपचाप खड़ी रहेंगे और वहाँ पे वो हीरो बन के इमर्ज हो गई मेरे ख्याल से। तो आपने चिल्ला करके इस तरीके का प्रदर्शन करके खुद अपने इमेज को डिग्रेड किया है और ज़्यादा कुछ नहीं किया है। लोगों में ये संदेश भेजा है कि बिहार की जनता ऐसी ही है, बिहार कभी भी इन चीज़ों से ऊपर नहीं उठ उठ के नहीं सोच सकता। तो godi media कहना कहाँ तक जायज़ है? चलो ठीक है, godi media आप कह रहे हो, आप हूटिंग भी कर रहे हो, लेकिन वहाँ पे आपको इस अपनी मर्यादा का भी ख्याल रखना चाहिए था कि वहाँ पे एक अकेली महिला खड़ा खड़ी है और आप इतने सारी फौज लेकर के ऐसे हूटिंग कर रहे हो, तो ये justified नहीं है मेरे ख्याल से। जनता को जो भी चाहिए, जनता को जो भी लड़ाई लड़नी है वो फैक्ट के आधार पे लड़े जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। आप सबूत लाइए और उनके साथ बिल्कुल आप जस्टि जस्टिफिकेशन की लड़ाई लड़ सकते हैं, लेकिन इस तरीके से हूटिंग करके, चिल्ला करके, रोड पे सड़कों पे उतर करके, किसी महिला की बेइज्जती करके आप सिर्फ और सिर्फ एक स्टेट की इमेज को डाउन करते हैं, डिमीन करते हैं, उसके अलावा और कुछ नहीं करते हैं। अब तो सरकार बदलने भी वाली है, अब जो लोग हूटिंग कर रहे थे उनके समर्थित पार्टी की सरकार आने वाली है, तो उम्मीद करते हैं कि जो डिमांड थी उनकी वो अब फुलफ़िल हो जाएगी। लेकिन अगर अभी भी फुलफ़िल नहीं हो, दो साल तीन साल बाद अगर ये सरकार रह जाए और तभी भी आपके सपने पूरे नहीं हो, हमारे सपने पूरे नहीं हो, तो एक बार आपको इस पर सोचने की ज़रूरत है। सिर्फ किसी को हूट करने से राज्य का विकास नहीं होगा, बिल्कुल जड़ से सिस्टम को सही करना पड़ेगा, जाति पाति से ऊपर उठना पड़ेगा। इस video में इतना ही। आपको क्या लगता है ये जो मीडिया पर्सनल के साथ इस तरीके की बदसलूकी हुई ये कहाँ तक जायज़ है? आपको क्या लगता है anjana om kashyap ने अपने काम ईमानदारी से नहीं की इस वजह से हुआ, और क्या रीजंस हो सकते हैं? जो भी आपको लगता है आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Video देखने के लिए thank you very much. Channel पर नए हैं तो सब्सक्राइब करेंगे।